मैं सेल्फ निकलेस एंड वेलकम टुछ देग्री स्पोर्टन टुट वीडियो में हम पावर टिलर से रिलेटेड कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट डिसकस करेंगे पावर टिलर को हैंड या वाकिंग टाइप टेक्टर भी कहा जाता है 1920 में पावर टिलर को कॉंसेप्ट आया था जपान फर्स कंट्री है जिन्होंने लार्ज स्केल में पावर टिलर का यूज किया है 1907 में जापान में पावर टीलर का पहला मौटल डिजाइन किया गया था और इंडिया में पहला पावर टीलर 1903 में इंट्रोड़ूच किया गया पावर टीलर का मैक्जिमाम यूज राइस फ्रेल्ड को परदिंग के लिए किया DANAS पावर टिलर में 224 ply pneumatic tire लगा होता है जिसमें 1.1 to 1.4 kg पर cm2 का प्रेसर होता है इसमें मुख्यता V-belt pulley पुली पावर टांस्मिस्टन के रूप में उप्योग होता है मुस्टली इंडियन एक्रिकल्चर में 3.7 to 9 kilowatt और 6 to 12 HP range के पावर टिलर का उप्योग करते हैं IS 935-2002 पावर टिलर के लिए टेस्ट कोड है जो की इंडियन स्टेंडर द्वारा दिया गया है जब कोई कंपनी या मैनुफेक्ट्रर पावर टिलर बनाता है तो इसी कोड के गाइडलाइन के एकॉर्डिंग पावर टिलर की टेस्टिंग होता है और टेस्टिंग के बाद ही पावर टिलर की कमर्सियल सेलिंग कोई मैनुफेक्ट्रर या कंपनी द्वारा किया जाता है पावर टिलर में डॉब कलर्स का यूज होता है एक प्रेजेट में वेस्टि पावर टिलर यूनिट पर यह प्रोड़क्शन करता है अबर तमान में वेस्टी पावर टिलर इंट्रेक्टर और 9 HP, 13 HP और 15 HP के टीन मॉडल पावर टिलर का बनाता है